जितना भी अभी तक हम ancient history पढ़ चुके हैं, चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव तक, उन सभी का एक तरह से कल्चरल रेलेवेंस यहाँ पर बताया गया है। तो बाली मैंने देखा कि जो घर है वहां पर ना, आपको घरों के हर घर के अंदर मंदिर दिखेगा और जो उसकी वॉल्स का कंस्ट्रक्शन है वो ऐसा लगता है कि हर घर मंदिर ही है। जब आप trade करोगे, दो एक कंट्री दूसरे कंट्री के साथ trade करेगा, तो बट ऑब्वियसली बात है कि जब दो लोग trade करेंगे तो कोई ना कोई लोग जाएंगे, दो लोग आपस में मिलेंगे ना पहले। एक बात तो क्लियर हो गई कि हाँ, हमारे कंट्री में या इंडिया के जो cultural Contacts हैं वो पुराने हैं, ऐसा नहीं कि आज के हैं, है ना। हमने बहुत सारे कंट्रीज के साथ over the period of time trade किया है, हमने इनके साथ अपना cultural Contacts को यहाँ पर डेवलप किया है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का एक बार फिर से मैं ओनली IAS फाउंडेशन चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर 26 की, जो बात कर रहा है कि इंडिया के cultural Contacts जो हुए विद द Asian countries. ये दोबारा मैं वीडियोस को शूट कर रहा हूं, इससे पहले जो वीडियो शूट हुआ था उसमें शायद कुछ साउंड का इशू था, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में उसको बताया तो मैंने इसका नोटिस लिया और इसीलिए आज मैं इस वीडियो को दोबारा से शूट कर रहा हूँ। क्लियर है? तो मैंने आपको बता भी दिया था, जितने लोगों ने वीडियो देख लिया था कोई बात नहीं, जिसने नहीं देख पाए वो आज फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो मैं फिर से आपको स्टार्टिंग से पढ़ाऊंगा। देखो ये जो चैप्टर है ना, जितना भी अभी तक हम ancient history पढ़ चुके हैं, चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव तक, उन सभी का एक तरह से कल्चरल रेलेवेंस यहाँ पर बताया गया है और ये हम डिस्कस भी कर चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर्स में। यानी कि हम जैसे फॉर एग्जांपल बात करेंगे बुद्धिज्म, हम बात करेंगे ब्राह्मणिकल कल्ट की, तो बेसिकली हम ये देखेंगे कि कैसे जो कल्चर था इंडिया का, है ना, वो कैसे दूसरे कंट्रीज पहुंचा और वहां जाके वो इंटरमिंगलिंग हो गई उन कल्चर के साथ, ऑल टुगेदर एक नया कल्चर देखने को मिला। कई जगह हम देखेंगे दूसरे कंट्री के लोग हमारे यहाँ आए तो उन्होंने हमारा कल्चर को अडॉप्ट किया, राइट। ये सब मैंने आपको over the period of time पढ़ाया ही पढ़ाया है। जैसे फाहे, है ना, ह्यूनसैंग, ये सब लोग यहाँ इंडिया आए तो कल्चर देखा गया, राइट। अब जैसे बुद्धिज्म था, इंडिया से स्टार्ट हो रहा है, बट जब वो स्प्रेड हो रहा है तो अदर कंट्रीज में जहां जहां पहुंचा तो वहां ऑब्वियसली इंडिया का कल्चरल कॉन्टैक्ट हुआ, ठीक है। तो cultural Contacts तो इंडिया के हुए ही अदर कंट्रीज के साथ, बट हमको पता है कि trade भी हुआ इंडिया का, है ना। हमने रोमन्स की बात करी थी, राइट। तो हमने देखा हमारा trade भी हुआ, और जब भी trade होगा तो खाली cultural Contacts का तरीका ये नहीं है कि खाली सिर्फ एक ही तरीका हो, cultural Contacts इकोनॉमिक कॉन्टैक्ट के थ्रू भी हो सकता है। जब आप trade करोगे, दो एक कंट्री दूसरे कंट्री के साथ trade करेगा, तो बट ऑब्वियसली बात है कि जब दो लोग trade करेंगे तो कोई ना कोई लोग जाएंगे, दो लोग आपस में मिलेंगे ना, पहले हाथ मिलाएंगे, डील होगी कि ठीक है इस, इस डील को फाइनल करते हैं, बैठेंगे, चाय पिए, चाय पियेंगे, बिस्किट खाएंगे, दस तरह की बातें होती हैं। तो वो भी आप एक दूसरे का कल्चरल चीज़ें जान रहे हो, तो वो भी कल्चरल कनेक्ट बनना स्टार्ट हो जाता है, है ना। फिर ज़्यादा नज़दीकियाँ बन जाती हैं दो देशों के बीच में, तो पीपल पीपल मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है। जब पीपल मूवमेंट स्टार्ट होता है तो cultural कॉन्टैक्ट डेवलप होते हैं।
तो इस पूरे चैप्टर में जितना भी हम पढ़ चुके हैं वो सब चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी आपको, कुछ एड ऑन नहीं है, ठीक है। बहुत सिंपल चैप्टर है, आप मेरे जो लेक्चर है उसको फॉलो कर लीजिए, that is more than enough for is this chapter, इसमें और ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है। अब ये सब यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको अपने तरीके से इसको लिखा दूंगा। I think सबसे छोटा लेक्चर ये होने वाला है पूरे एनसीईआरटी का, ठीक है, और बहुत ही कम स्लाइड्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सॉरी हाँ, तो चलिए शुरू किया जाए आज के इस सेशन को और आज के इस लेक्चर को, ठीक है। ठीक है भाई, चलिए अब देखो यार, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। जो मेडिवल टाइम्स के लॉ गिवर होते थे, है ना, यानी कि जो मेडिवल टाइम्स में आपको मेडिवल लॉ गिवर्स, या फिर हम बोलेंगे कि मेडिवल लॉ गिवर्स, या फिर हम इनको बोलेंगे कमेंटेटर्स, कमेंटेटर्स। तो आपको पता है कि एक ऐसा सिनारियो चलता था, ये कहा जाता था कि अगर भैया इंडिया के लोग जो है अपना देश छोड़ के समुंदर पार करके गए तो उनका धर्म जो है नष्ट हो जाएगा। इस तरह की बातें हमने देखी हैं, हमने क्लास एट्थ के एनसीईआरटी में देखी, जब हम एटीन फिफ्टी सेवन के रिवोल्ट के आसपास की बात कर रहे हैं, तो जब इंडियंस को भेजा जाने लगा तो इस तरह की बातें उस वक्त भी एग्जिस्ट करती थी, है ना। उस वक्त भी थी कि भाई अगर आप देश, अगर आप समुंदर पार जा रहे हैं तो आपका धर्म नष्ट हो जाएगा, इस तरह की चीज़ें होंगी। तो मेडिवल टाइम के लॉ गिवर्स या कमेंटेटर्स जो है वो ये बात बोलते थे कि if you cross the sea तो your religion, आपका धर्म खत्म हो जाएगा, धर्म नष्ट हो जाएगा। इस तरह की बातें जो है वो बोली जाती थी। तो मतलब ये कहा जाता कि लोग जो है person should not cross the sea, ठीक है। तो <clears throat> आप इसको नोट भी करते चलिए मेरे साथ। तो ये कहा जाता था कि persons should not cross tree, should sorry should not cross sea, है ना। क्यों, क्या होगा, मिस हैपनिंग हो जाएगी कुछ, इस तरह की बातें कही जाती थी, है ना, कि अगर आप गए तो कुछ अनहोनी हो जाएगा, है ना। बट क्या ये सच में सही है? क्योंकि हमने देखा through out the ancient history कि सर लगातार हमने देखा कि trade हमारा रोमन्स के साथ हो रहा है, ग्रीक्स के साथ हो रहा है, तो ऐसा कहीं कुछ हुआ नहीं कि कुछ मिस हैपनिंग हो गई हो, है ना, इस तरह की कुछ चीज़ें हो। तो ये जो बातें हैं ये सही नहीं है, या फिर इसको बोला गया कि ये इतना कोई ऐसी एप्ट बात यहाँ पर नहीं लिखी गई है, it is just simply किसी चीज़ का एग्जैजरेशन कर दिया गया है ना। But this is actually not true, है कि नहीं? But this is not true. क्यों सर, आप क्यों बोल रहे हैं not true, ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि देखो हमारा trade जो है आप देखोगे तो from the very start Mesopotamia के साथ भी होता था। जब मैं आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन पढ़ा रहा था तो याद करिए वहां पर एक वर्ड आता है मेलुहा, कि trade जो है वो मेलुहा, मेलुहा के साथ, राइट। तो हमने देखा कि हमारा जो trade है वो मेसोपोटामिया के साथ हुआ, मेसोपोटामिया। और ये trade जो हमारा मेसोपोटामिया के साथ हो रहा था ये since the time of Harappa हो रहा है, है ना, हड़प्पन टाइम से ये चला रहा है। और ये वर्ड जो मैं आपको लिख रहा हूँ, है ना, ये वर्ड जो है मेलुहा, ये भी आपने पहले ही सुना था, तो ये तब से यहाँ पर हो रहा है, है ना। बहुत सारी ऐसी हमने यहाँ पर क्या देखी, हमने बहुत सारी ऐसी यहाँ सील्स देखी, ऐसी बहुत सारी हमको सील्स मिली हैं, राइट। वो सील्स आप देखोगे तो they belong to a period, कौन सा पीरियड है, फ्रॉम 1700 बीसी, फ्रॉम 1700 बीसी, ठीक है, फ्रॉम इनफैक्ट 2400 बीसी से 1700 बीसी, जो हड़प्पन पीरियड का मैच्योर फेज का टाइम था, है ना। 2400 बीसी से लेकर 1700 बीसी के फेज में बहुत सारी ऐसी हमको सील्स मिल रही हैं जो ये शो कर रही हैं कि हाँ हमारा trade जो है मेसोपोटामिया से हो रहा था। इनफैक्ट आप देखिए हमारा trade not only with Mesopotamia, हमारा trade चाइना के साथ भी हुआ, और चाइना के बाद जो है यही trade आप देखोगे तो आगे बढ़ जाता है। हमें ये trade मिला जापान की तरफ, मतलब हमें ये देखा कि कनेक्ट जो हमारे इंडिया के बने चाइना से नहीं जापान से भी आगे हुए, फिर यही चीज़ आगे एक्सपैंड करती है कोरिया में, है ना। तो और ये हम देखा कि क्या होता है यहाँ पर, हमने देखा कि यहाँ पर सर फाहे, the Chinese traveller, he visited India, है ना, और चीज़ें जो है फिर उसने अपने अकाउंट्स में लिखी। Hiuen Tsang also wrote in his accounts, अपने अकाउंट्स में उसने बताया बहुत सारी चीज़ों के बारे में। तो हमारा trade जो है वो चाइना के साथ भी हो रहा था, यानी कि हमारा जो ये जो मेडिवल टाइम के लॉ गिवर्स कह रहे हैं ना कि समुद्र पार करके नहीं जाना चाहिए वरना मिसहैपनिंग हो जाएगी या फिर आपका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, तो ऐसा कुछ ट्रू नहीं है, क्योंकि देखिए हमारा trade मेसोपोटामिया के साथ हुआ, हमारा trade चाइना के साथ हुआ, इसके अलावा देखिए हमारा trade south east Asian countries के साथ हुआ, है ना। हमारा trade किसके साथ हुआ, south east, south east Asia, south east Asian countries के साथ हुआ। और जब मैं साउथ ईस्ट एशिया बोल रहा हूँ तो यहाँ कौन कौन से कंट्रीज आ रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ बात करेंगे तो यहाँ आ गया जावा। आपने सुना होगा जावा आइलैंड्स के बारे में, इसको बोला जाता था स्वर्ण, इसको बोला जाता है स्वर्ण द्वीप, सॉरी इसको बोला जा रहा है स्वर्ण भूमि, गोल्डन लैंड कहा जा रहा था। तो हमारा trade यहाँ से भी हुआ जावा से, है ना। इंडिया ने बहुत सारा trade जो है वो जावा से किया, है ना। स्वर्ण द्वीप, स्वर्ण आइलैंड, स्वर्ण इनफैक्ट जावा आइलैंड, स्वर्ण द्वीप, स्वर्ण भूमि, ये इनको बोला जा रहा है। इनफैक्ट आप इसको स्वर्ण द्वीप लिखिए, नॉट भूमि, स्वर्ण द्वीप, ठीक है, स्वर्ण द्वीप, यानी कि that is simple as golden islands, है ना। क्या बोला गया, गोल्डन आइलैंड, राइट। और इसके अलावा आप देखोगे जो हमारा trade है वो किसके साथ हो रहा था, या हमारा जो cultural contacts हैं वो किसके साथ बने, वो बने हमारे वेस्ट एशिया और रोमन एम्पायर के साथ। प्लीज नोट कर लिया जाए, वो बने हमारे वेस्ट एशिया और रोमन एम्पायर के साथ। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि हाँ हमारे कंट्री में या इंडिया के जो cultural Contacts हैं वो पुराने हैं, ऐसा नहीं कि आज के हैं, है ना। हमने बहुत सारे कंट्रीज के साथ over the period of time trade किया है, हमने इनके साथ अपना cultural Contacts को यहाँ पर डेवलप किया है। ये बात हमको एकदम क्रिस्टल क्लैरिटी से पता चल रही है। तो इंडिया का जो कॉन्टैक्ट हुआ, एक तो ये हुआ कि जो हमने आपको देखा यहाँ बताया कि भैया एक तो ये trade हुआ, हमारा इनके साथ trade था मेसोपोटामिया के साथ, हमारा चाइना के साथ trade था, चाइना ने हमसे आर्ट ऑफ बुद्धिस्ट पेंटिंग सीखी, तो हमने चाइना से आर्ट ऑफ ग्रोइंग सिल्क सीखा, है ना भाई। ऐसा थोड़ी है कि वन साइडेड होगा हमेशा, अगर हम इनसे कुछ सीख रहे हैं तो ये भी हमसे कुछ सीख रहे होंगे, तभी तो cultural contact बना। अब हमने cultural contact में क्या सीखा, हमने सीखा कैसे सिल्क ग्रो करना है, इन्होंने हमसे क्या सीखा, कैसे बुद्धिस्ट पेंटिंग बनानी है, राइट। तो ये एक तरीका ये पता चल रहा है हमको कि कैसे इंडिया के cultural contact जो है वो अलग कंट्री से बने because of trade. ये तो हो गया एक तरीका। अब दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका प्लीज नोट करिएगा। अब मैं बात करूंगा कि इंडिया के जो कॉन्टैक्ट्स हैं, इंडिया के जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो कल्चरली कैसे स्प्रेड हुए। तो दो तरीके निकल के आते हैं, एक तो निकल के आता है आपका बुद्धिज्म, एक निकल के आता है आपका बुद्धिज्म, और दूसरा निकल के आता है आपका, प्लीज नोट करिएगा, ब्राह्मणिकल कल्ट। प्लीज नोट करिएगा, ब्राह्मणिकल कल्ट। यानी कि, यानी कि ये दो तरीके और हैं जिसके थ्रू हमने दूसरे कंट्रीज के साथ अपना cultural Contacts बनाया। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है आपका, अगर आप देखोगे तो है India's cultural contact with Asian countries, है ना। कैसे हमारा बना, तो एक तो बना बुद्धिज्म के थ्रू। जैसे मान लीजिए हमने इंडिया से बुद्धिज्म शुरू हुआ तो ये बुद्धिज्म फैला अलग अलग कंट्रीज में, जैसे फॉर एग्जांपल श्रीलंका गया, जैसे फॉर एग्जांपल म्यांमार गया, राइट। तो इन कंट्रीज में जाके ये cultural Contacts पहुंचे। जब हमारे कंट्रीज से गए तो वहां पर उन्होंने चीजें स्प्रेड करी बुद्धिज्म की, तो ऑब्वियस सी बात है कि यही कल्चर वहां पहुंच गया, राइट। सिमिलरली हम ब्राह्मणिकल कल्ट में इसको देखेंगे, ठीक है। तो चलिए ये करके डिस्कस करते हैं। पहले मैं आपको बुद्धिज्म के चार इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं। ये चारों पॉइंट आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखने हैं, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए पहले हम लोग एक क्रक्स में बना लेते हैं ताकि आपको याद करने में बड़ी आसानी रहे, ठीक है ना। पहले हम लोग क्रक्स में बना लेंगे, आपको याद करने में ईजी रहेगा, राइट। चलिए देखिए जरा, नंबर वन, पहला तो श्रीलंका की बात करेंगे हम लोग। श्रीलंका, अब श्रीलंका की बात कर रहे हैं तो ये जो cultural contact हमारा हुआ वो ऑब्वियसली अशोका के टाइम पे था। आपको पता है अशोका के टाइम पे अशोका ने धम्म को अडॉप्ट कर लिया था, फिर उसके बाद मिशनरीज भेजे गए थे, मिशंस भेजे गए थे अलग अलग कंट्रीज में, राइट। तो यहाँ श्रीलंका भी मिशन गया था, ठीक है। तो ये अशोका के टाइम पे यहाँ पर हुआ, अशोका के टाइम पे हुआ, है ना, फैलना शुरू हुआ। और इनफैक्ट आप श्रीलंका में जाओगे देखोगे तो वहां आपको बहुत सारा पाली टेक्स्ट मिलेगा। तो ये शो कर रहा है कि हाँ हमारा जो कल्चर था वो श्रीलंका पहुंचा और वहां के लोगों ने भी इसको अडॉप्ट किया। बहुत सारे आपको टेम्पल्स कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। इंडिया से भले ही कल्चर आज देखोगे बहुत ज़्यादा खत्म हो चुका है, पर अदर कंट्रीज में आज ही बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। तो एक हो गया श्रीलंका। दूसरा कंट्री की बात करेंगे हम लोग, point number two please note करिएगा, बर्मा।
प्लीज नोट करिएगा बर्मा, जिसको हम लोग आज मॉडर्न डे क्या बोलते हैं, म्यांमार बोलते हैं। क्या बोलते हैं, म्यांमार। और दोस्तों इस जगह भी आप देखोगे तो यहाँ पर बहुत सारे टेम्पल्स इरेक्ट किए गए, इरेक्टेड टेम्पल्स, ठीक है, टेम्पल्स का यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन किया गया, ठीक है। और इसके अलावा ऐसे बहुत सारे आपको टेक्स्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है, बहुत सारे ऐसे आपको चीज़ें मिलेंगी जो यहाँ पर टेक्स्ट मिलेंगे, जो आपको बर्मा मिले, जो शो करेंगे कि हाँ यहाँ पर भी कल्चर जो है बुद्धिज्म का पहुंचा। In fact very important point ये है कि थेरावादन बुद्धिज्म, थेरावाड़ा बुद्धिज्म जो फॉर्म था वो यहीं पर डेवलप होता है। प्लीज़ ये पॉइंट यहाँ पर नोट कर लीजिए, थेरा, Theravada form of Buddhism, please इसको यहीं पर नोट कर लीजिए, Theravada, Theravada form of Buddhism, Theravada form of Buddhism वो डेवलप्ड here, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बुद्धिज्म का एक फॉर्म यहां पर डेवलप होता है, ठीक है ना। पॉइंट नंबर सी पे आ जाइए। तो ये तो हो गया बुद्धिज्म के दो जगह, आपके एनसीईआरटी में इतना ही दे रखा है, ठीक है ना। पॉइंट नंबर सी पे आ जाइए, हो गया फिर चाइना। अब देखिए चाइना के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, चाइना, और चाइना के बाद ये चीज पहुंचती है कहां पर, कोरिया। पहले सॉरी ये पहले पहुंचेगी जापान, प्लीज नोट करिएगा, पहले पहुंचेगी जापान और जापान के बाद ये पहुंचती है कोरिया। एंड ऑब्वियसली हमने देखा कि ये लोग यहाँ से आप देखोगे चाइना से कौन कौन आए थे, चाइना से हमने देखा था यहाँ पर हमको मिलेंगे फाहे जो ट्रैवल करके आते हैं, है ना, ह्यूनसांग, ह्यूनसांग ये चाइनीज ट्रैवलर्स थे जो इंडिया आए और अपना अकाउंट जो है वो यहाँ पर देते हैं। क्लियर। तो चाइना और कोरिया भी इस तरह से देखिए हमारा बुद्धिज्म जो है वो पहुंचा, and they people came to India, और यहाँ पर आके उन्होंने देखा अलग अलग जगह विजिट किया, है ना, and they came to know about the status of Buddhism in India. इस तरह से हमारा जो cultural Contacts है वो यहाँ पर बढ़ता है, ठीक है। तो ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट के सर्च में आए थे, राइट। और एक जगह यहाँ पर आती है, एक इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपको नोट करना है। चाइना में यहाँ पर एक बुद्धिस्ट कॉलोनी डेवलप होती है, ठीक है, और वो बुद्धिस्ट कॉलोनी को उन लोग नाम रखा है, नाम है तुन हुआंग। ये नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये, इस पॉइंट को यहाँ नोट कर लीजिए कि चाइना में यहाँ पर एक कॉलोनी डेवलप होती है, ठीक है, एक कॉलोनी यहाँ पर डेवलप होती है, प्लीज इसको नोट किया जाए, एक कॉलोनी डेवलप होती है, और इनफैक्ट आप उसको बहुत क्लियरली लिख लीजिए कि इट्स अ बुद्धिस्ट कॉलोनी, ठीक है, लिख लीजिएगा इट्स अ बुद्धिस्ट कॉलोनी। और बुद्धिस्ट कॉलोनी का नाम क्या है यहाँ पर, प्लीज इसको नोट कर लीजिए, तुन हुआंग। अब आप सोचिए कि अगर कोई बुद्धिस्ट कॉलोनी चाइना के में यहाँ पर ग्रो हो रही है तो इसका मतलब ये जो कल्चर है, ये जो चाइना का जो रिलीजन है बुद्धिज्म था, वो चाइना भी यहाँ पर पहुंचा। तो ये हो गया सी पॉइंट। फिर उसके बाद डी पॉइंट आता है जो अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा Central Asia and Afghanistan. Please note करिएगा पॉइंट नंबर डी, नोट करिएगा Central Asia, Central Asia सेंट्रल Asia और अफगानिस्तान। अब देखो उसमें यहाँ पर दो नाम इंपॉर्टेंट है। अब अफगानिस्तान में काबुल के पास दो जगह आती हैं, वो दो नाम आपके इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में दिए गए हैं। एक दिया गया है, प्लीज नोट करिएगा बामियान, एक नोट करिएगा बामियान, और दूसरा नाम आपके एनसीईआरटी में दिया गया वो है बेगराम। प्लीज नोट कर लीजिए दोनों, बेगराम और बामियान। अब जो बेगराम है it is very famous for ivory works, ivory work के लिए बड़ा फेमस है। और जो बामियान है यहाँ पर आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे थाउजेंड्स ऑफ आर्टिफिशियल केव्स मिलेंगे, थाउजेंड्स ऑफ आपको नेचुरल केव्स मिलेंगे जहाँ पर मॉन्क्स रिसाइड करते थे। इसका मतलब अफगानिस्तान तक भी ये कल्चर जो है पहुंच गया था, राइट। तो एक तो यहाँ पर लिखिए कि बहुत सारे ऐसे केव्स, बहुत सारे केव्स, अब वो केव्स आपके भले ही आर्टिफिशियल हो सकते हैं या वो केव्स आपके बहुत सारे नेचुरल हो सकते हैं। तो ये केव्स जो हैं वो आपको मिले हैं और ये केव्स शो करते हैं कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर मॉन्क्स जो है वो रिसाइड किया करते थे, मॉन्क्स रिसाइड किया करते थे। क्लियर है। फिर उसके बाद बामियान में एक चीज़ और है कि टॉलेस्ट जो है स्टैचू है, टॉलेस्ट बुद्धा स्टैचू जो रॉक से स्कल्पचर करके बनाई गई है वो भी आपको यहाँ मिलेगी, इसको भी नोट कर लीजिए, टॉलेस्ट बुद्धा स्टैचू, टॉलेस्ट। एक काम करते हैं, मैं आपको सेंट्रल Asia और अफगानिस्तान जो है ना अलग से बता देता हूँ ताकि आप लोगों को ये इतना यहाँ पर जो खिचड़ी पक रही है ना वो खिचड़ी ना पके, वरना आप लोग कहोगे सर खिचड़ी पक गई, समझ में नहीं आया। प्लीज़ नोट कर लीजिएगा, यहाँ लिख लीजिएगा फाहे, फाहे, और यहाँ लिख लीजिए आप लोग ह्यूनसांग, ठीक है। चलिए अब इसको सेंट्रल Asia को हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड पे कर लेते हैं ताकि आप लोगों को क्रिस्टल क्लैरिटी यहाँ बनी रहे। देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सेंट्रल Asia, मैं यहाँ लिख देता हूँ सेंट्रल Asia, ठीक है, और सेंट्रल Asia, क्योंकि सेंट्रल Asia की चीज जगह भी बतानी है मुझे, इसके बारे में बताना है, और एक तरफ लिख देता हूँ आपका अफगानिस्तान। अब जरा देखिएगा, पहले मैं आपको अफगानिस्तान डिस्कस कर रहा था तो पहले मैं आपको अफगानिस्तान बता देता हूँ, जरा देखिए यहाँ पर, चलिए देखिए जरा प्लीज। अफगानिस्तान में आपको बताया था दो जगह यहाँ सामने आई हैं जो आपके एनसीईआरटी के अंदर भी हैं। क्या, एक तो बेगराम, एक तो हो गया क्या बेगराम, ठीक है, और दूसरा क्या बताया मैंने आपको बामियान, बामियान वेरी क्लोज, आप देखोगे ये काबुल से आपको क्लोज मिलेगी, ठीक है। अब बेगराम की बात करेंगे तो यहाँ it is very famous for ivory works, ivory work के लिए बड़ी ये फेमस जगह है, ठीक है। दूसरा आप देखिए बामियान की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा tallest statue of Buddha, tallest statue of Buddha, और ये जो स्टैचू है इसको रॉक से स्कल्पचर करके बनाया गया है, sculptured out of rocks, sculptured out of रॉक्स, ठीक है। तो ये शो कर रहा है कि देखो बामियान यानी अफगानिस्तान तक यहाँ बुद्धिज्म कल्चर पहुंचा। उसके अलावा मैंने क्या बताया, बहुत सारे ऐसे नेचुरल केव्स और बहुत सारे ऐसे आर्टिफिशियल केव्स, मतलब बनाए गए केव्स, है ना, बहुत सारे ऐसे केव्स हैं वो मिलते हैं यहाँ पर। और ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि यहाँ पर मॉन्क्स जो है वो रिसाइड करते थे, मॉन्क्स रिसाइडेड। तो इसका मतलब यहाँ तक भी जो है कल्चर हमारा पहुंच गया, ठीक है। सेंट्रल Asia की बात करूंगा तो सेंट्रल Asia में बहुत सारा ऐसा हमको मोनु, हमको क्या मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली हैं, बहुत सारी हमको मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली हैं, बहुत सारी ऐसी हमको अगर आप देखोगे मैन्यूस्क्रिप्ट्स के अलावा हमको ऐसे बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, हमको बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, ठीक है, हमको ऐसे बहुत सारे स्टूपाज मिले हैं, हमको ऐसे बहुत सारे मोनेस्ट्रीज मिली हैं। ये सारी चीज़ें शो कर रही है क्या, एक ही चीज़ कि भाई ये कल्चर जो है बुद्धिज़्म का यहाँ तक पहुँचा था, ठीक है ना। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए, है ना, ये सब नोट कर लीजिए। अच्छा, दूसरी बात कि ये मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो हैं ये सब इंडियन लैंग्वेजेस में लिखी गई हैं सेवरल प्लेसेस पे इन दी सेंट्रल Asia, ठीक है ना। ये बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी, many many written in Indian languages, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, many written in Indian languages at several places, at several places. I hope ये पॉइंट यहाँ पर आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया। तो ये दो चीज़ें हैं, एक तो हमने trade किया मेसोपोटामिया, चाइना, सेंट्रल Asia, है ना, और आपका ये जो कंट्रीज हैं साउथ ईस्ट Asia वाले कंट्रीज, इनके साथ हमने trade किया, वो हमने देख लिया, मेसोपोटामिया इन सब के किस किस प्रकार से किया, और फिर मैंने आपको ये बुद्धिज्म वाला पार्ट बता दिया कि कैसे बुद्धिज्म जो है वो स्प्रेड होता है। तो ये तो एस्पेक्ट हो गया एंटायर बुद्धिज्म का। Now please come to the aspect of, please aspect पे आ जाइए आप ब्राह्मणिकल कल्ट की, कैसे ब्राह्मणिकल कल्ट ने के थ्रू भी जो है वो फैला, कैसे ब्राह्मणिकल कल्ट के थ्रू भी जो है वो स्प्रेड हुआ हमारा कल्चर, ठीक है। तो ब्राह्मणिकल कल्ट में भी आपको यहाँ पर मैं चार पॉइंट बताऊंगा, पहले तो वो आप नोट कर लीजिए, कुछ अगर बड़ा होगा पॉइंट तो उसको अलग स्लाइड पर डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। चलिए चलिए आइए फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट सबसे पहला तो आप देखिए ब्राह्मणिकल कल्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर ये पहुंचा कहाँ पर, बर्मा, ठीक है, कहाँ पहुंचा ये, बर्मा, यानी कि अगेन मैं बात कर रहा हूँ म्यांमार की। अब बर्मा में यहाँ पर दो जगहों के नाम आए हैं आपके एनसीईआरटी में, एक का नाम है लिखिएगा पेगू, पेगू, और दूसरे का नाम है लिखिएगा मेगा मिलाइन। प्लीज नोट करिएगा, मोल मिलाइन, मोल मेन, आपको इसे लिख लीजिए, प्लीज राइट।
मोलमे, ये दो आपके यहाँ पर प्लेसेस आए हैं जो बर्मा में हैं, ठीक है, जो बर्मा में है। और यहाँ पर क्या बताया गया कि यहाँ से trade होता था, है ना, इंडिया में कौन कौन सी जगह से, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रोच, जिसको हम लोग बारूच कहते थे, जैसे फॉर एग्जांपल भागलपुर, ठीक है, भागलपुर, यहाँ से ट्रेडर्स आते थे, मर्चेंट्स आते थे और ये trade करते थे। इनफैक्ट एक जगह और है, जैसे फॉर एग्जांपल बनारस, ठीक है, बनारस, तो यहाँ से ट्रेडर्स आते थे और ट्रेडिंग किया करते थे इन जगहों से, ठीक है। और ये ब्राह्मणिकल कल्ट जो है इस प्रकार से भी यहाँ पर पहुंचता है। इसके अलावा आ जाइए जावा, नंबर टू बी पॉइंट लिखिएगा, जावा, जावा। और जावा में ऑब्वियसली इंडोनेशिया, आप यहाँ देखोगे तो 56 एडी में, इन दी 56 एडी एनसीईआरटी आपकी कह रही है 56 एडी में अर्लीस्ट इंडियन सेटलमेंट आपको यहाँ देखने को मिलता है। अर्लीस्ट, अर्लीस्ट इंडियन सेटलमेंट, यानी सबसे पहले जो लोग जाके बस गए जावा में, वो आपको इसके अराउंड देखने को मिलेगा 56 एडी के अराउंड। ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ठीक है। इंडोनेशिया में जावा, तो यहाँ पर लोग पहुंचे, ठीक है। इसके अलावा फाहे भी यहाँ विजिट करते हैं और यहाँ पर ब्राह्मणिकल रिलीजन फाउंड किया गया, ठीक है, and found Brahmanical religion. Please note कर लीजिए, Fahien visited, Fahien visited and important is Brahmanical religion found हुआ। अभी देखो, कभी आप जाओ इंडोनेशिया तो आपको इंडोनेशिया में आप जाओ, अभी मैं रिसेंटली बाली गया था, तो बाली मैंने देखा कि जो घर है वहां पर ना, आपको घरों के हर घर के अंदर मंदिर दिखेगा और जो उसकी वॉल्स का कंस्ट्रक्शन है वो ऐसा लगता है कि हर घर मंदिर ही है, इस प्रकार का है। और वहाँ की जो रामायण है, जो, जो, जो रामायण एक्चुअली है, है ना, वो कंट्री में आप जाओगे तो देखोगे वहाँ रामायण का एक अलग तरह का डिपिक्शन चलता है, मतलब वो भी डिपिक्ट करते हैं सेम चीज़ अपने तरीके से। तो ये सब कैसे हुआ कि यहाँ से जो कल्चर गया, ब्राह्मणिकल कल्ट, वहाँ ब्राह्मणिकल रिलीजन पहुंचा, वो वहाँ पर बताया गया, तो वो परकुलेट हुआ, राइट। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, एज I am saying कि जब कोई भी कल्चर एक जगह से दूसरे जगह जाता है तो सेम टू सेम तो कॉपी हो नहीं पाता है, है ना, क्योंकि परकुलेट होता है वो। वही लोग कहते हैं कि भाई यहाँ पर ऐसा हुआ करता था, तो वही फॉलो करना शुरू हो गया, जनरेशन आफ्टर जनरेशन वो चीज़ें चेंज होती जाती है। तो क्या होता है, जब यहाँ से कल्चर वहाँ गया तो यहाँ का कल्चर थोड़ा बहुत वहाँ मिक्स हुआ और उन्होंने थोड़ा बहुत मिक्सचर, मतलब इंटरमिंगलिंग होती है कल्चर्स की, है ना। ऐसा तो है नहीं कि एज इट इज कल्चर आ जाएगा, इंटरमिंगलिंग होती है, कल्चर मिक्सिंग होती है। तो वो चीज़ देखने को यहाँ पर मिली। तो बर्मा में, जावा में, इस प्रकार से यहाँ पर दो जगह आपको ये इंडिया के कॉन्टैक्ट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा पॉइंट नंबर सी पे लिखिए सुमात्रा। सुमात्रा अगेन आपको ये आइलैंड पता है सुमात्रा, और सुमात्रा में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो पल्लवास थे उन्होंने यहाँ पर अपना स्टैब्लिशमेंट किया। पल्लवास यहाँ पर अपने आप को स्टैब्लिश करते हैं और यहीं पर you will find a kingdom जो सामने आता है, किंगडम, और मतलब किंगडम फॉर्म हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं किंगडम ऑफ श्री विजया।
Kingdom of Sri Vijaya, please इसको नोट कर लीजिएगा, किंगडम ऑफ श्री विजया, ठीक है। तो ये इतनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, इसको भी आप नोट करिए, ठीक है। क्लियर, समझ में आ गया। तो सुमात्रा कैसे पहुंचा, पल्लवास जो है वहां अपने आप को स्टैब्लिश करते हैं, ठीक है, अपनी कॉलोनीज वहां बनाते हैं, वहां पर किंगडम निकल के आता है जिसको बोलते हैं श्री विजया किंगडम, ठीक है। फिर उसके बाद पॉइंट नंबर डी जो आपके एनसीईआरटी में है वो है इंडो चाइना का एरिया। इंडो चाइना, अब ध्यान रखना इंडो चाइना का मतलब इंडिया और चाइना नहीं हुआ, इंडो चाइना का मतलब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर तीन कंट्रीज कौन कौन से हैं, कौन कौन से हैं नोट करिएगा, लाओस, यस, कैम्बोडिया और वियतनाम, ये तीन कंट्रीज मिला के जो है वो इंडो चाइना का एरिया बनता है। अब जो कैम्बोडिया है ना, यही उस वक्त जो है इसको क्या बोला जा रहा होगा, दिस वॉज रिफ्लेक्टेड एज क्या, क्या बोल रहे होंगे इसको, क्या बोलते थे इसको उस वक्त, प्लीज देखिएगा काम्बोज। अब ये वो काम्बोज नहीं है जो महाजनपद वाला है, ध्यान रखना, ये काम्बोज डिफरेंट है, ठीक है। ऐसे ही वियतनाम को बोलते थे क्या, चंपा, क्या बोलते थे, चंपा। अब ये जो ज-, दो जगह आपको बताई गई, यहाँ पर आप देखोगे इन दोनों जगह पे जो ऑफिशियल यहाँ पर लैंग्वेज थी, जो यहाँ पर ऑफिशियल लैंग्वेज फॉलो हो रही थी वो थी Sanskrit. Official language was Sanskrit. इसका मतलब क्या है, कल्चर का पता चल रहा है हमको, ब्राह्मणिकल कल्ट यहाँ से। और दूसरा यहाँ पर जो रूलर्स थे, rulers they were the devotees of Shiv, Lord Shiv, devotees of Lord Shiv, ठीक है। इस प्रकार से चीजें यहाँ पर निकल के आती हैं। I hope ये दोनों चीजें आपको समझ में आ गई, किस प्रकार से बुद्धिज्म और किस प्रकार से यहाँ पर ब्राह्मणिकल कल्ट की वजह से इंडिया के जो cultural Contacts हैं वो हमारे एशियन नेशन से यहाँ पर बनते हैं, ठीक है। I hope ये पॉइंट सबको समझ में यहाँ पर अच्छा से आ गया होगा, ठीक है। तो अब इंडियन सेटलमेंट्स यहाँ पर बनना स्टार्ट होते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये इसका पार्ट है, that is the part fourth point है ये, ठीक है ना। डी पॉइंट यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ मैं, ये पॉइंट यहाँ लिख लेता हूँ डी, ठीक है, और ये इसी का एक्सप्लेनेशन आपका नेक्स्ट स्लाइड पे है, that is D, ठीक है। ये लिख दिया मैंने डी, बुद्धिज्म, यहाँ पर बात है बुद्धिज्म की कर रहा हूँ, ठीक है। I hope यहाँ तक बात क्लियर हो गई, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। अब इसके बाद कुछ चीजें और बची हैं, some, some, uh, some small small things. क्या, जैसे फॉर एग्जांपल अब बात यह है कि क्या सर, बात यह है भाई कि इंडियन सेटलमेंट्स शुरू हुए, इंडियन सेटलमेंट्स बने अलग अलग कंट्रीज में, है ना। हमारे जो एशियन नेशंस हैं, इंडियन सेटलमेंट्स कहाँ पर हुए, फॉर एग्जांपल हमारे एशियन नेशंस में शुरू हुए। तो जब ये एशियन नेशंस में सेटलमेंट्स हुए तो ऑब्वियस सी बात है क्या हुआ, इंटरमिंगलिंग हुई कल्चर की, इंटरमिंगलिंग हुआ कल्चर का, इंटरमिंगलिंग ऑफ कल्चर, ठीक है। अब इंटरमिंगलिंग जब होती है तो मैंने आपको बताया कि कंटिन्यूसली हुई, लगातार हुई, over the period of time, एक बार नहीं एक बार हुआ, हाँ मिल के चले आए, लगातार मुलाकातें हो रही हैं। आप सोचिए over the period of time लगातार एक एक प्रकार कल्चर के लोग दूसरे प्रकार प्रकार के कल्चर के लोगों से मिलेंगे, तो जाहिर सी बात है कि एक टाइम आएगा जब एक दूसरे कल्चर को लोग जानने लग जाएंगे और फिर इंटरमिंगलिंग हो गई, पता चला एक आध को किसी इस कल्चर के लोगों को उस कल्चर के लोगों से प्यार हो गया, तो एक तो वही होता है तरीका कि भाई इंटरमिंगलिंग कल्चर का स्टार्ट हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको इंटरमिंगलिंग ऑफ कल्चर जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। और इनफैक्ट आप देखोगे इससे होता क्या है, इससे होगा ये आउटकम क्या निकल के आता है, new form of culture develop हो जाता है, new form of art, literature, new form of art, literature, ये सब चीज़ जो है वो राइज होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है ना। आर्ट, लिटरेचर, लैंग्वेज, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ना? क्यों भाई, जाहिर सी बात है, आप सोचो ना कि एक कल्चर गया, दूसरे कल्चर से मुलाकात हो रही है, तो भाई कुछ ना कुछ तो आर्ट, लिटरेचर, कल्चर, लैंग्वेज दूसरा भी सीखेगा। पता चला एक जैसे फॉर एग्जांपल अब एक आदमी लड़का है, अब उसको प्यार हो गया, मान लो फॉर एग्जांपल एक, एक कोई बंगाली से, ठीक है। अब लड़का है, लड़का फॉर एग्जांपल केरल, लड़की फॉर एग्जांपल बंगाली, अब दोनों अपनी अपनी भाषा में बोल रहे हैं, लेकिन एक दूसरे को पसंद बहुत करते हैं, खूबसूरत बहुत लगे एक दूसरे को देखते देखते। तो जाहिर सी बात है यार, एक टाइम आएगा फिर लोग दूसरे की लैंग्वेज को समझना शुरू करेंगे। अब ज़िंदगी भर तो ऐसा तो है नहीं कि वो बंगाली बोले, वो केरल का लैंग्वेज बोले और काम चल जाएगा, ऐसा तो होगा नहीं। तो cultural कॉन्टैक्ट बनना शुरू होता है। जस्ट एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि होगा क्या कि over the period of time intermingling होगी कल्चर्स की, राइट। अब शादियाँ होंगी तो अपने अपने कल्चर से होंगी, है ना, या तो बोलो कल्चर का कुछ बीच बीच का रास्ता निकाल लिया, कुछ ऐसा कर लेंगे, कुछ ऐसा कर लेंगे। तो मतलब क्या है कि कुछ इंटरमिंगलिंग होती है कल्चर्स की, ठीक है। लोग इससे क्या होगा, एक नया आर्ट फॉर्म निकल के आ जाता है, यही चीज़ हुआ, ठीक है। अब इनफैक्ट आप देखोगे कि ग्रेटेस्ट बुद्धिस्ट टेम्पल जो है वो इंडिया में नहीं मिलता है, है ना। ये एक बड़ा, बहुत बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है। If you will see greatest Indian, greatest Buddhist temple, greatest Buddhist temple, ये पॉइंट लिख लीजिए, is not found in India, rather आपको कहां मिलेगा, रादर इन इंडोनेशिया। और जगह क्या है, रादर इन कहां, बोरोबुदूर इन इंडोनेशिया। यहां पर आपको देखने को मिलता है greatest of the Buddhist temple. Please note कर लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। इनफैक्ट आप देखोगे कि एक और टेम्पल आपको देखने को मिलता है, again very important, and that is Angkor Wat temple, Angkor Wat temple, ठीक है। अब इस टेम्पल को कुछ टाइम पहले आठवां अजूबा भी डिक्लेयर किया गया है, मैंने इस पर एक शॉर्ट भी बनाया था, कभी आप लोगों ने वो देखा हो, ठीक है। तो एंकोर what temple जो है, एक मिनट इसका स्पेलिंग सही कर लेते हैं, Angkor Wat temple, ठीक है। तो ये आपको कहाँ मिलेगा? You will get this in Cambodia, Cambodia मिलेगा, है ना। अब ये टेंपल स्टार्टिंग में आप देखोगे कि जो डिवोटीज थे वो अलग उसके थे, ठीक है, बट बाद में दिस टेंपल एक ग्रो होता है as a Buddhist temple, Buddhist temple के रूप में ये यहाँ पर आगे फर्दर डेवलप होता है, ठीक है। इनफैक्ट आप देखोगे जो रामायण और महाभारत की जो स्टोरीज हैं, ठीक है, जो स्टोरीज हैं रामायण की, महाभारत की, उनको इस टेंपल के वॉल्स पे शोकेस किया गया है, ठीक है। स्टोरीज जो है इसकी ऑन वॉल्स, इससे ये पता चल रहा है ना कि ब्राह्मणिकल कल्ट यहाँ पर पहुंचा, है ना, और फिर बाद में हाउएवर आप देखोगे ये बुद्धिस्ट टेम्पल के रूप में डेवलप होता है। तो जब भी यहाँ पर इस प्रकार की चीज़ें होंगी तो एज I said कि कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलता है, और यहाँ पर हुआ भी यही कि कुछ चीज़ें इनफ्लो हुई तो कुछ आउटफ्लो हुई। जैसे फॉर एग्जाम्पल ए पॉइंट, हमने चाइना से क्या सीखा, हमने चाइना से क्या सीखा, जैसे चाइना से हमने क्या सीखा, आर्ट ऑफ ग्रोइंग सिल्क, है ना। चाइना से क्या सीखा हमने, आर्ट ऑफ, इनफैक्ट आप इसको ऐसे लिख लीजिए, हाँ, <clears throat> चाइना से क्या सीखा हमने, आर्ट ऑफ ग्रोइंग सिल्क, ये हमने सीखा, ठीक है ना। फिर उसका बी पॉइंट, अब जैसे हम बात करेंगे minting of coins, minting of coins, coins की मिंटिंग हमने सीखी, सिक्के करने, सिक्के को मिंट करने की हमने यहाँ पर तरीका सीखा, किससे सीखा वो, वो हमने सीखा ग्रीक और रोमन्स, ठीक है। नोट करिएगा, Greek plus Romans, Greek plus Romans. और पॉइंट नंबर सी की जब हम बात कर रहे हैं, एक पॉइंट और लिख लीजिए, growing betel leaves, growing betel leaves. तो ये भी हमने कहाँ सीखा, नोट करिएगा, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया। तो इस तरह की cultural Contacts जो है वो देखने को मिले हमारे, है ना। ये तो हमने ये इंडिया में क्या-क्या चीज़ें हमने इंपोर्ट करी, है ना, यानी कि इंडिया में क्या-क्या चीज़ों का इनफ्लो हुआ वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, है ना। इंडिया में, इंडिया में इनफ्लो, ठीक है। अब मैं बोलूँगा इंडिया से आउटफ्लो, तो एग्जाम्पल एक ही दे रखा है। इंडिया से अगर बोलूँगा आउटफ्लो तो क्या एग्जाम्पल है, जैसे फॉर एग्जाम्पल सर एग्जाम्पल ये है कि भाई छोटा सा पॉइंट है कि जैसे हम बात करें इंडिया से चाइना क्या गया, इंडिया से चाइना क्या गया, या इंडिया से चाइना से क्या आया, आर्ट ऑफ ग्रोइंग सिल्क, है ना, ये हमने सीखा। लेकिन ऑन द कंट्ररी यहां से यहां पर क्या सीखा, चाइना ने हमसे क्या लिया, art of Buddhist painting, art of Buddhist painting. तो आर्ट ऑफ बुद्धिस्ट पेंटिंग जो है वो आउटफ्लो हुई, है ना, चाइना गई इंडिया से। तो इस प्रकार से जो चीज़ें हैं वो आपके चैप्टर में यहाँ पर दे रखी हैं, ठीक है। और इनफैक्ट आप देखोगे ग्रोइंग कॉटन, कॉटन भी गया, है ना, ग्रोइंग कॉटन, ग्रोइंग कॉटन, ये भी आपको आउटफ्लो चाइना की तरफ देखने को मिला, इंडिया से चीज़ जो है वो चाइना गई, ठीक है ना। तो इस तरह की ये सब चीज़ें हैं वो आपके चैप्टर में दी गई है और इसके अलावा कुछ भी नहीं दे रखा है। तो बस ये इतना ही छोटा चैप्टर है जो मैंने आपको समाप्त करके बता दिया, है ना। इसके लिए आपको बुक्स या कोई एनसीईआरटी एक बार रीड आउट कर लीजिएगा, है ना, कुछ ऐसा खास नहीं दिया गया है उसमें। आप मेरे नोट्स नोट्स को बाकी फॉलो करिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। मैंने थोड़ा चैप्टर को ना और कंसाइज कर दिया है, लाइक जगह जगह चीज़ें दी गई हैं तो मैंने उसको पॉइंट बना दिया है कि ये खाली ब्राह्मणिकल कल्ट वाला है, ये सब बुद्धिज्म का, के थ्रू है। तो कुल मिलाकर चैप्टर में ये है कि भाई कैसे इंडिया के cultural Contacts बने हैं एशियन नेशंस के थ्रू। तो यहाँ पर तरीका क्या है, एक तो trade, trade आप कर रहे हैं मेसोपोटामिया के साथ, चाइना के साथ, सेंट्रल Asia के साथ, है ना, आपका वेस्टर्न कंट्रीज के साथ। आप cultural contact बना रहे हैं कैसे बुद्धिज्म के थ्रू, आप cultural contact बना रहे हैं कैसे ब्राह्मणिकल कल्ट के थ्रू। बुद्धिज्म की बात करेंगे तो श्रीलंका गया, म्यांमार गया, चाइना गया, है ना, आप सेंट्रल Asia अफगानिस्तान गया। हम ब्राह्मणिकल कल्ट की बात करेंगे तो वहाँ चार पॉइंट है, आप देखोगे बर्मा पहुँचा, फिर आप देखोगे कि हाँ वो जावा पहुँचा, फिर आप देखोगे कि हाँ नीचे सुमात्रा पहुँचा, फिर आप देखोगे कि हाँ सर ये जो है जो फोर्थ पॉइंट था इसमें, yes Indo China, Laos, Cambodia, Vietnam यहाँ पहुंचा। तो इस तरह से हमने अपने जो cultural Contacts हैं वो बनाए। सो ये था पूरा चैप्टर, उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अपने अगले अगले लेक्चर में, अगले वीडियो में। तो that's all for today from my side. कोई भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं कमेंट बॉक्स हमेशा पढ़ता हूँ। कोई भी आपको इशू हो तो मुझे डेफिनेटली नीचे बताया करिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो that's all for today from my side. पढ़ाई करिए, मेहनत करिए। जय हिंद, जय भारत।